स्वागत है आपका हमारे Shubham Sundaram चैनल में। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Sanskrit में परिचय देते समय आप अपने स्थान का परिचय किस प्रकार से देंगे, वह हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि Sanskrit में किस प्रकार से अपने स्थान का परिचय दिया जाता है। सबसे पहले परिचय देने से पूर्व आपको नमस्कार करना होता है। तो Sanskrit में आप नमामि कहेंगे या नमो नमः कहेंगे। फिर इसके बाद आप सबसे पहले अपने गांव का नाम बताते हैं। तो गांव का नाम बताने के लिए Sanskrit में वाक्य का प्रयोग किया जाता है, मम ग्रामस्य नाम रामनगर अस्ति, अर्थात मेरे गांव का नाम रामनगर है। अब इस वाक्य में बाकी सारे शब्द वही रहेंगे, केवल रामनगर की जगह जो भी आपके गांव का नाम है वहाँ पर आप अपने गांव का नाम ले सकते हैं या लिख सकते हैं, बाकी आपका वाक्य वही रहेगा। मम ग्रामस्य नाम रामनगर अस्ति, मेरे गांव का नाम रामनगर है। तो जो भी आपके आप गांव का नाम है वह आप बोलें। दूसरे नंबर पर हम अपने डाकघर पोस्ट ऑफिस का परिचय देते हैं। तो डाकघर को Sanskrit में कहते हैं पत्रालय। तो वाक्य आपका बनेगा कि मम पत्रालयस्य नाम रामपुर अस्ति, मेरे डाकघर का नाम रामपुर है। अब यहाँ पर भी आपने रामपुर की जगह जो भी आपके डाकघर का पोस्ट ऑफिस का नाम है आपने वह लेना है, बाकी आपका वाक्य वही रहेगा। मम पत्रालयस्य नाम रामपुर अस्ति या कृष्णनगर अस्ति, जो भी है आपके डाकघर का नाम वह लेना है। ठीक है, तो आपका वाक्य वैसे ही रहेगा। मम पत्रालयस्य नाम रामपुर अस्ति, मेरे डाकघर का नाम रामपुर है। इसके बाद हम अपनी उपतहसील के बारे में बताते हैं। तो उपतहसील को Sanskrit में कहते हैं उपमंडल। तो वाक्य बनेगा मम उपमंडलस्य नाम अर्की अस्ति, मेरी उपतहसील का नाम अर्की है। अब यहाँ पर अर्की की जगह जो भी आपके उपमंडल उपतहसील का नाम है आप यहाँ पर वह लेंगे और बाकी वाक्य वैसा का वैसा ही रहेगा। ठीक है, तो आपका वाक्य Sanskrit में बनता है कि मम उपमंडलस्य नाम अर्की अस्ति, मेरी उपतहसील का नाम अर्की है। फिर इसके बाद आप अपनी तहसील का नाम बताते हैं। तहसील को Sanskrit में मंडल कहते हैं। तो वाक्य बनेगा आपका कि मम मंडलस्य नाम रामपुर अस्ति, मेरी तहसील का नाम रामपुर है। अब यहाँ पर भी आप अपनी तहसील का नाम लेंगे रामपुर की जगह, बाकी आपका वाक्य वही रहेगा कि मम मंडलस्य नाम रामपुर या कृष्णनगर, जो कुछ भी है वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। बाकी आपका वाक्य Sanskrit में वही रहेगा कि मम मंडलस्य नाम रामपुर अस्ति, मेरी तहसील का नाम रामपुर है। इसके बाद आपका अगला वाक्य आता है ज़िले के ऊपर। तो आप ज़िले का परिचय देते हुए आपने वाक्य बोलना है कि मम जनपदस्य नाम शिमला अस्ति, अर्थात मेरे ज़िले का नाम शिमला है। तो शिमला की जगह जो भी आपके ज़िले का नाम वह आपने बोलना। इसके बाद आप अपने प्रदेश का नाम बताते हैं। तो प्रदेश के लिए वाक्य बनेगा कि मम प्रदेशस्य नाम हिमाचल प्रदेश अस्ति, मेरे प्रदेश का नाम हिमाचल प्रदेश है। तो हिमाचल की जगह जो भी आपका प्रदेश है वह आप बोल सकते हैं और वाक्य आपका वही रहेगा। फिर इसके बाद अपने देश का परिचय देते हैं कि मम देशस्य नाम भारत देश अस्ति, मेरे देश का नाम भारत देश है। तो भारत की जगह आप अपने देश का नाम ले सकते हैं। बाकी यह थी आपकी वीडियो। इस प्रकार से अपना परिचय दिया जाता है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। नमो नमः। नमस्कार।